हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी है बाटी और चोखा, बिहार स्पेशल बाटी चोखा। ये बनाया है मैंने अपनी बेटी के लिए, वो एग्ज़ाम ख़त्म हो गए तो वो आ रही है घर वापस। तो उससे मैंने पूछा तुम रात को डिनर में क्या लोगी? उसने कहा, मम्मी बहुत दिन हो गए मैंने बाटी चोखा नहीं खाया है, तो मेरे लिए बाटी चोखा बनाना, मैं बाटी चोखा ही खाऊंगी। तो मैंने उसके लिए बाटी चोखा बनाया है। तो मैंने सोचा कि आपके लिए वीडियो भी बना लूँ। तो मैंने उस कुकर में रखा है, आलू रख दिया है और उसमें रखा है टमाटर। टमाटर काफ़ी बड़े साइज़ के थे इसलिए मैंने तीन टमाटर ही रखा है। अगर मीडियम या छोटे साइज़ के टमाटर हों तो आप इसमें पाँच या छः टमाटर भी आप इसमें डाल सकते हैं। एक सीटी लग जाने देंगे। जब ये सीटी लग जाएगा एक सीटी तो कुकर को बंद कर देंगे। अब आगे की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए मैंने लिया है प्याज, हरी मिर्ची, लहसुन और अदरक। तो अब इन सबको हम काट लेंगे रफली। तो लहसुन को मैंने पहले से ही छील करके काट के रखा हुआ था। इन सबको पानी में डाल देंगे और जो प्याज है उन सबको हम रफली ऐसे ही मोटा मोटा काट लेंगे और इसे पानी में धो लेंगे अच्छी तरह से। पानी में धोने के बाद इसे हम निकाल लेंगे, एक डलिया में निकाल लेंगे। उसके नीचे में मैंने एक बर्तन रखा हुआ है ताकि जो एक्स्ट्रा पानी हो वो सब इसमें से निकल जाए। और हरी मिर्ची जो है इन सबको हम तोड़ लेंगे और जो अदरक है इसको हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। इससे ये होता है कि ये आसानी से इसे जब हम चॉप करेंगे तो ये आसानी से ये चॉप हो जाता है। तो इसे चॉपर में डाल करके चॉप करेंगे। आप चाहे तो इसे हाथ से भी इसे मतलब चाकू से भी आप इसे छोटे-छोटे काट सकते हैं, लेकिन ये चॉपर में जब डाल करके चॉप करते हैं तो ये बहुत अच्छे से और बहुत आसानी से हो जाता है। काफ़ी इजी लगता है मुझे इसमें करना, तो मैं इन्हें इसे चॉपर में ही डाल करके चॉप कर लिया है। धनिया पत्ती को भी धो करके काट लिया है और इसे डलिया में करके रख लिया है ताकि उसका जो पानी है वो निकल जाए। अब हम इसके बाद हम आटा तैयार कर लेंगे। तो आटा मैंने लगभग दो कप के लगभग मैंने आटा लिया है। मैंने अपने परिवार के हिसाब से आटा लिया है, आप अपने हिसाब से आटा लीजिएगा। और उसमें डाल देंगे हम अजवाइन, एक चम्मच अजवाइन है छोटे चम्मच से, और उसे हाथों से क्रश करके डाल देंगे। और उसमें डाल देंगे कलौंजी या मंगरेला। इसके बाद इसमें डाल देंगे हम स्वाद के अनुसार नमक। मंगरेला और अजवाइन आटे में ज़रूर डालिएगा, इससे टेस्ट इसका बहुत अच्छा आता है जब बाटी बनाएंगे तो। तो नमक स्वाद अनुसार डाल दिया है। उसके बाद मैंने डाला है एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर डाला है इसमें मैंने, बेकिंग सोडा नहीं डाला है। तो अब इसे डालने के बाद इसे हम आटे को सब कुछ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और हम इसे गूँथ लेंगे। तो आटा गूँथने के लिए मैंने इसमें हल्का सा गुनगुना पानी से इसे गूँथा हुआ है। तो बहुत ज़्यादा टाइट नहीं गूँथेंगे आटे को, बिल्कुल सेमी सॉफ्ट गूँथेंगे। आटा को मैंने गूँथ लिया है। अब इसको हम ढक करके रख देंगे ताकि ये सेट हो जाए। तो कम से कम पंद्रह बीस मिनट के लिए इसे ज़रूर से छोड़ दीजिएगा। अब आ, आलू जो है वो उबल गया है तो कुकर की सीटी जब अपने आप जब थोड़ा निकल जाए मतलब अपने से ठंडी हो जाए, तब फिर इसे में से हम आलू और टमाटर को निकाल लेंगे और छील लेंगे। छील करके इस, जब गर्म रहेगा तभी इसे हम मैश कर लेंगे, क्योंकि जाड़े के दिन में जो आलू आते हैं उसे ठंडे होने के बाद जब मैश करते हैं तो वो अच्छी तरह से मैश नहीं होता है। तो इसलिए इसे हम मैशर से ही या हाथ से ही इसे हम मैश करेंगे। अब जो टमाटर है, टमाटर के जो छिलके हैं उन सबको हम निकाल लेंगे। इसको निकाल करके जब ये ठंडा हो जाएगा थोड़ा, तब फिर हम इसे इसे भी हम चॉपर में ही डाल करके चॉप करेंगे। आ, वैसे आप इसे मैशर से भी मैश कर सकते हैं, लेकिन इसके थोड़े मोटे मोटे टुकड़े टमाटर के रह जाते हैं। इसे मैंने इसे जब भी चोखा बनाना होता है तो आलू में डालने के लिए तो मैं टमाटर को चॉपर में डाल करके ही चॉप करती हूँ। इससे बिल्कुल एक जैसे टमाटर हो जाते हैं, तो मुझे ये ज़्यादा अच्छा लगता है, इससे चोखा भी ज़्यादा अच्छा बनता है। अब इसमें डाल देंगे जो प्याज, अदरक, हरी मिर्ची सब जो हमने चॉप करके रखा हुआ था, वो हम आधा प्याज हम डालेंगे इसमें। आप अपने हिसाब से अगर आपको पसंद हो, इस चोखे में प्याज डालना पसंद हो तभी आप इसमें डालिएगा, नहीं तो फिर आप इसमें बिना प्याज के भी आप इसे मतलब बना सकते हैं। लेकिन इसे डालने से इसके, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसलिए। लेकिन जब खाना हो तभी डालिएगा, पहले से डाल करके मत रखिएगा। तो मुझे तो बनाना था तो इसलिए मैंने इसमें डाल दिया है। और बाकी इसमें डाल देंगे धनिया पत्ती और हरी मिर्ची, नमक, ये सब तो डाला हुआ था ही। तो सरसों का तेल भी हमने इसमें डाला हुआ है। तो दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल करके हमने इसमें मिक्स करके रख दिया है। अब हम बना लेंगे सत्तू। तो सत्तू मैंने पैकेट वाला मंगाया हुआ था, तो वही सत्तू है, इसमें हमने छान लिया है। अब बाकी का जो प्याज जो हमने चॉप करके रखा हुआ था उन सबको भी उसमें हम डाल देंगे। थोड़ा सा प्याज हमने बचा करके रखा हुआ है, वो भी हम आगे बता देंगे कि इसका क्या करना है हमने। और उसमें डाल देंगे धनिया का पत्ती और नमक स्वाद के अनुसार। और इसमें भी हम डालेंगे मंगरेला और अजवाइन। तो ये मंगरेला और अजवाइन ज़रूर से डालिएगा, इसमें ज़रूर डालते हैं। और इसमें डाल देंगे करीब वन फोर्थ कप डालेंगे इसमें सरसों का तेल, या तीन से चार बड़े चम्मच इसमें सरसों का तेल मैंने डाला हुआ है। और एक नींबू, मतलब अगर नींबू में अगर अच्छा रस हो तो आधा डालिएगा, और अगर थोड़ा कम रस हो उसमें तो एक नींबू पूरा इसमें निचोड़ लीजिएगा। और साथ ही नहीं हो तो फिर आप इसमें अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं, या तो फिर अचार का मसाला जैसे हो आपके पास तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इन सबको हम अच्छी तरह से रगड़ रगड़ करके पूरा मिक्स कर लेंगे।
ताकि नमक, तेल ये सब और बाकी के जो मसाले जो हमने डाले हैं वो सत्तू में चारों तरफ़ से बिल्कुल मिक्स हो जाए, अच्छी तरह से मिल जाए। इसमें मतलब पानी के अगर सरसों का तेल अगर कम डालना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा पानी का भी मतलब इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने पानी नहीं डाला है, मुझे ये पसंद अच्छा नहीं लगता। तो मैंने इसे इसमें जब सत्तू बनाते हैं तो उसमें सिर्फ़ सरसों का तेल ही डालते हैं, पानी नहीं डालते, इसलिए हमने इसमें तेल ही डाला है। तो तेल डालने के बाद जब पूरा मिक्स करेंगे तो इसमें अच्छी तरह से एक बार बाँध करके देख लीजिएगा, जैसे कुछ नमकीन बनाते हैं तो मोयन डालते हैं ना, बिल्कुल उस तरह से जब लड्डू जैसे बन जाए तो बस समझिए कि सत्तू बिल्कुल तैयार है, उसमें पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो बस वो सत्तू तैयार हो गया है, उसे साइड में रखेंगे। अब आटा देख लेते हैं, आटा बिल्कुल तैयार हो गया है, फूल गया है बिल्कुल अच्छी तरह से। अब ये हम एक लोई तोड़ लेंगे। आटे जितना रोटी के लिए जितना बड़ा आटे का लोई लेते हैं, बनाते हैं, बस वैसे ही लेंगे। और जैसे आलू के पराठे बनाने के लिए जैसे गोल बनाते हैं ना कटोरी, बस उसी तरह से इसे हम उंगलियों की सहायता से बना लेंगे और जो सत्तू है उसे हम उसमें लेकर के उसमें भर लेंगे। तो मैंने एक छोटा लड्डू नींबू जितना बड़ा मतलब गोल सत्तू मतलब लिया है और उसी में भर दिया है। एक्स्ट्रा अब उसे बंद करेंगे आटे को। अब एक्स्ट्रा अगर जो आटा हो तो उसे हम निकाल देंगे। और इसी तरह से बाकी के सारे जितने भी बाटी हैं वो सब हम इसमें बना करके तैयार करके हम रख लेंगे। तो ये देखिए मैंने इतने सारे बाटी बना करके तैयार करके रख लिए हैं। अब हम इसे बनाएँगे, अप्पे पैन में बनाएँगे, क्योंकि अप्पे पैन में बनाना मुझे ज़्यादा इजी लगता है, इसलिए मैंने इसे अप्पे पैन में ही बनाया है, क्योंकि एक बार में मतलब अच्छी तरह से पूरे मतलब बन जाते हैं। तो मैंने इसमें अप्पे पैन में बना लिया है। अब इसे हम उलट पुलट करके तो हम चारों तरफ़ से इसे घुमा घुमा करके भी सेक सकते हैं। इसमें आप बिना घी लगाए, बिना तेल लगाए मतलब आप इसे सेक सकते हैं। बिल्कुल पता ही नहीं चलेगा कि आपने मतलब इसे अप्पे पैन में बनाया, लगेगा जैसे कि बिल्कुल जैसे आग पर सेक करके बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से बिल्कुल लगेगा। बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि आपने इसे अप्पे पैन में बनाया हुआ है। तो इसी तरह से बाकी के सारे भी हमने बाटी को अप्पे पैन में ही सेक करके बना लिया है। बिल्कुल अब जो प्याज जो हम बचा बचा हुआ था जो थोड़ा सा तो उसे उसमें हम डाल देंगे। ये मैंने डाला है, अमचूर पाउडर डाल दिया है इसमें एक चम्मच के लगभग, छोटा चम्मच से स्वाद के अनुसार नमक, और इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा तेल। तो एक चम्मच लगभग मैंने इसमें सरसों का तेल डाला हुआ है। अब इन सबको हम अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर देंगे। आप चाहो तो इसमें नींबू का रस भी इसमें डाल सकते हैं, इससे भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता। एक तरह से इसे हमारे यहाँ प्याज का चोखा बोला जाता है, या सैलेड की तरह भी आप इसे बना करके मतलब इसमें खा सकते हैं। तो मेरा इस तो ये बन करके मेरा तैयार हो गया है बाटी। अब हम इसे थाली में निकाल लेते हैं। तो मैंने निकाला है चोखा।
अब इसमें निकालेंगे जो प्याज का चोखा जो हमने बनाया है वो, और इसमें रखेंगे घी। घी के साथ बाटी खाने में बहुत अच्छा लगता है। आप इसे बाटी को फोड़ लीजिए, फोड़ करके उसमें घी डालिए और चोखे के साथ खाइए, बहुत अच्छा टेस्टी लगता है। मैंने तो इसी तरह से ऐसे ही बनाया। मैं जब भी बनाती हूँ बाटी चोखा, मैं अपने पैन में इसी तरह से मैं बाटी और चोखा बनाती हूँ। मेरा बाटी चोखा तो बन करके तैयार है। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो like share एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.